कल भारत सरकार ने एक बहुत बड़ी प्रेस कॉन्फ्रेंस करके घोषणा की कि देश के 5 करोड़ गन्ना किसानों को वो फ़ायदा देने के लिए उसने FRP गन्ने पर बढ़ा दिया है. FRP यानी फेयर एंड रेम्यूनरेटिव प्राइस होता है. FRP वो चीज़ होती है, वो न्यूनतम मूल्य होता है जिस न्यूनतम मूल्य पर चीनी मिलों को किसानों से गन्ना खरीदना होता है. भारत सरकार के जो मंत्री हैं Piyush Goyal, उन्होंने यहाँ तक कहा कि इससे 5 करोड़ किसानों को फ़ायदा हो गया. 5 रुपये उन्होंने FRP बढ़ाई है, यानी पहले 285 था और अब वो 290 रुपये कर दिया गया. हालांकि ये जो घोषणा हुई है उसका बहुत ज़्यादा प्रभाव जो है वो Uttar Pradesh के किसानों पर नहीं पड़ेगा। जहां पर जो Uttar Pradesh है वो सबसे बड़ा गन्ना उत्पादक प्रदेश माना जाता है, तो यहाँ के किसानों पर उसका कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। ये मैं क्यों कह रहा हूँ? वो इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि Uttar Pradesh के किसानों को राज्य समर्थित मूल्य मिलता है। अब इससे आप ये समझ सकते हैं कि जो FRP बढ़ाई गई है वो केंद्र सरकार ने 285 रुपये से 290 रुपये गन्ने पर कर दिया है, जबकि इस वक्त Uttar Pradesh में जो SAP है, यानी जो स्टेट अप्रूव्ड प्राइस है, वो 325 रुपये है, उससे ज़्यादा है। तो 325 रुपये का मूल्य फ़िलहाल जो है वो Uttar Pradesh के किसानों को मिल रहा है। तो इसीलिए जो तमाम सारे कृषि मामलों के जानकार हैं उनका ये कहना है कि इससे Uttar Pradesh के किसानों को बहुत कोई ऐसा फ़ायदा नहीं है, क्योंकि FRP से ज़्यादा दाम उनको अभी SAP के ज़रिए गन्ना पर मिल रहा है। लेकिन ये जो 325 रुपये मिल रहा है गन्ना उत्पादक किसानों को, ये भी कम है। वो कैसे कम है वो हम आगे आपको बताएंगे। हमने तमाम सारे पश्चिमी Uttar Pradesh के गन्ना किसानों से बात किया है, तो उनकी एक बार आप बात सुनिएगा, उसके बाद आपको पता चलेगा कि ये मैं आपको क्यों कह रहा हूँ कि 325 रुपये अभी भी कम है। संजीव जी, ये बताइए कि आप बागपत के किसान हैं, गन्ना उत्पादन करते हैं, कितना गन्ना होता है, कहाँ आप लोग बेचते हैं और किस दाम से बेचते हैं? क्या गन्ने का भुगतान हो गया है आपका?
नहीं जी, अभी गन्ने का भुगतान हुआ नवंबर तक का, पिछले साल नवंबर तक का, और नवंबर के बाद में सारा भुगतान अभी मिल में ही है।
पिछले साल नवंबर तक का भुगतान हो। अच्छा, क्यों ऐसा क्यों है जबकि सरकार तो कह रही है कि हम पूरा भुगतान करवा रहे हैं?
नहीं जी, हमारे यहाँ तो आया नहीं, मलकपुर मिल का केवल नवंबर का भुगतान है अब तक।
अच्छा, तो प्रधानमंत्री जी तो कहते हैं कि किसानों की आमदनी दोगुनी किया है उन्होंने, दाम भी बढ़ाए, समर्थन मूल्य हर साल बढ़ रहा है, हर बार समर्थन मूल्य बढ़ रहा है।
है। तो प्रधानमंत्री जी ने किसानों की आय दुगनी करी तो डीजल के दाम दुगने कर दिए और बिजली के दाम 2.5 गुना बढ़ा दिए।
और किसान के जो है मतलब 3 साल से गन्ने का रेट, गेहूं का रेट जो है मतलब सब वही है, गेहूं पर बढ़ाए 20-25 रुपये। किसान ने किसान की आय दुगनी कर तो रहे ये, और इससे ज़्यादा क्या करेंगे कि बिजली का ये वो हरियाणा है, पड़ोसी है, पड़ोसी तो तेरे वहाँ से 35 रुपये हॉर्स पावर बिजली के बिल है हरियाणा में, और हमारे Uttar Pradesh में 175 रुपये हॉर्स पावर और कैपेसिटर चार्ज अलग से है, और 13 12.5 पावर मंजूर है, जिसके 10 पावर के कनेक्शन थे, 7.5 पावर के कनेक्शन थे, बगैर किसी एफिडेविट के उन्होंने 12.5 के कर दिए।
तो ये आपने किसानों की बातचीत को सुना। उनकी 3 दिक्कतें मुख्य हैं। एक तो पिछले 3 साल से गन्ने का जो समर्थन मूल्य, राज्य समर्थन मूल्य होता है, वो Uttar Pradesh में नहीं बढ़ाया गया, बढ़ना चाहिए। दूसरा है कि बार बार Uttar Pradesh सरकार कहती है कि गन्ने का जो पैसा है वो समय से हम दे रहे हैं, लेकिन उसके बावजूद 8,000 करोड़ रुपया करीब बकाया पड़ा हुआ है, तो उससे तमाम सारे किसानों को दिक्कत है। तीसरी बात यह है कि जिस हिसाब से महंगाई बढ़ी है, बिजली के दाम हो चाहे डीजल के दाम हो या फिर खाद के दाम हो, जिस हिसाब से बढ़ा है उस हिसाब से किसानों की आमदनी नहीं बढ़ी है, उस हिसाब से फसलों पर जो समर्थन मूल्य है वो नहीं बढ़ा है। ये उनकी 3 मुख्य शिकायतें हैं। अब देखना है कि Uttar Pradesh सरकार, चूँकि अगला साल चुनावी साल है, अगले साल चुनाव होना है, पश्चिमी Uttar Pradesh में काफ़ी दिनों से किसान आंदोलन चल रहा है तीनों कृषि कानूनों को लेकर, एक बड़ा तबका जो किसानों का है वो सरकार से नाराज़ है। तो ऐसे में Uttar Pradesh सरकार के सामने एक बड़ी चुनौती है कि कैसे वो ख़ास तौर पर पश्चिमी Uttar Pradesh के किसानों की नाराज़गी को दूर कर पाते हैं, क्योंकि पश्चिमी Uttar Pradesh के जो किसान हैं उनकी जो कृषि अर्थव्यवस्था है वो पूरी तरीके से गन्ने पर टिकी हुई है। तो अब देखना है कि कितना जो पैसा है वो इस साल Uttar Pradesh सरकार बढ़ाती है या नहीं, क्योंकि जो गन्ना मूल्य परामर्श समिति जो है उसने पहले ही एक बैठक में राज्य सरकार को ये परामर्श दिया था कि 340 रुपये से ज़्यादा यानी 400 रुपये क्विंटल जो है वो गन्ने का समर्थन मूल्य होना चाहिए। अब देखना है कि चूंकि पंजाब पहले से ही 350 रुपये कर चुका है, 325 रुपये Uttar Pradesh का है, तो ऐसे में एक बड़ा दबाव जो है Uttar Pradesh सरकार के ऊपर में है कि वो अपने गन्ना किसानों को खुश करने के लिए दामों में जो समर्थन मूल्य है उसमें कितनी बढ़ोतरी करती है। लेकिन फ़िलहाल किसानों की ये डिमांड है कि 400 रुपये क्विंटल जो है वो गन्ने का समर्थन मूल्य किया जाए। धन्यवाद दोस्तों। Ravish Ranjan Shukla, NDTV India.